Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ साई कृपा से, साई दया से आप सब बहुत बहुत अच्छे हैं। आज शेयर करूँगी आप सभी के साथ नव GURUVAR VRAT का एक चमत्कार। अ, ये अनुभव आया है आसाम से और मैम रहना चाहती हैं अनोनिमस। साईं बाबा से जुड़े इनको 5 साल हुआ है। मैम गुवाहाटी में 6 माइल्स में एक साईं मंदिर है, वहाँ जाती हैं। वो मंदिर अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक ज-, अ, डाल रही हूँ, शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ दर्शन कीजिए, आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा। तो 6 माइल्स में, अ, स्थित साईं मंदिर में जैसे ही मैम गई और बाबा के दर्शन मैम करती हैं, मानो मैम एक अलग ही दुनिया में पहुंच गई। अब तब मंदिर में धूप आरती हो रही थी और इनके आंख से आंसू बहने लगे। अब क्या करें, बाबा का रूप इतना ही मनमोहक होता है ना, अगर आप उनके आंखों में देखते हैं इतना सुकून मिलता है, इतनी शांति मिलती है कि मानो बाबा सुन रहे हैं, बाबा देख रहे हैं। तो कुछ ऐसा ही फील हुआ इनको भी। फिर साल 2020 के जनवरी में मैम अपने मम्मी पापा के साथ शिरडी जाती है। तब इतनी भक्ति साईं के प्रति इनके मन में नहीं था, मैम बताती हैं। ओके, बाबा को बेशक श्रद्धा भक्ति करती थी, पर वो जो शिरडी जाने के लिए जो क्रेज़ होता है ना कि शिरडी जाएंगे बाबा से मिलेंगे, वो नहीं था। ना ही इनको सच्चरित्र जी के बारे में पता था, ना ही चावड़ी, लेंडीबाग, द्वारका माई के बारे में कुछ पता था, ना कोई जानकारी थी। 3 दिन का ट्रिप था और वो अपने, अ, फैमिली के साथ फिर से अपने शहर वापस आती है। अब मैम तो वापस आ गई शिरडी से लौटकर, पर साईं ने शिरडी में ही अपने बच्ची को बहुत अच्छे से नोटिस किया था। ऐसा क्यों कह रही हूँ, तो आगे सुनिए। 2020 के एंड तक कोविड का प्रकोप कुछ ज़्यादा बढ़ गया था। मैम तब बीटेक कर रही थी और इनका लास्ट सेमेस्टर चल रहा था, पर कोविड के चलते स्कूल कॉलेज सब बंद हो गया था ना उस टाइम, तो कंप-, अ, क्या कहते हैं, उम, कैंपसिंग भी नहीं हुआ कोविड के चलते, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम देना पड़ा और ग्रेजुएशन कंप्लीट करती है ऐसे ma'am, all right, like rest of the students. तो ग्रेजुएशन ख़त्म होने के बाद सब घर में ही बैठे थे, एक साल पार हो गया, बीत गया और इनको अच्छा नहीं लग रहा था। जाहिर सी बात है, किसको अच्छा लगता है, अ, एक, अ, डिग्री ख़त्म करके घर में बैठना, राइट। अब मैम बताती हैं कि मैम और इनकी एक फ्रेंड है, दोनों ने कोविड से पहले गुवाहाटी के एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से, अम, इंटर्नशिप एक महीने के लिए मतलब किया था। वो जो एक्चुअली समर प्रोजेक्ट होता है ना, तो स्टूडेंट को करना पड़ता है। तो मैम और उनके फ्रेंड ने एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से वो इंटर्नशिप किया हुआ था।
अब जब ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया और एक साल तक सब घर में बैठे थे, तब इनकी फ्रेंड ने कहा कि उनके पापा के कोई जान, जान पहचान के हैं जिन्होंने इन्फॉर्मेशन दिया है कि उसी कंपनी में, यानी जहां मैम ने ग्रेजुएशन के वक्त इंटर्नशिप किया था, उसी कंपनी में एक साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहा है, दैट टू पेड ट्रेनिंग, यानी ट्रेनिंग के लिए 10 से 15 हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा। पर एक बार जब जॉब, अ, ज्वाइन, मतलब ट्रेनिंग ज्वाइन करते हैं तो हर महीने सैलरी मिलने वाला है एक साल तक। क्लियर? तो ये न्यूज़ सुनकर मैम और उनकी बेस्ट फ्रेंड, आई मीन उनकी फ्रेंड, <laughs> बहुत खुश, अ, खुश हो गई कि अब घर में नहीं बैठना पड़ेगा, एटलीस्ट काम करेंगे दोनों, ठीक है, और घर में बैठना नहीं पड़ेगा। तो दोनों सहेली डिसाइड करती हैं कि ट्रेनिंग ज्वाइन करेंगी और करती भी हैं, पेइंग 10 टू 15,000। अब दोनों सहेली ने पेमेंट तो कर दिया। अब एक महीने बाद उस इंसान ने फिर से कॉल किया और कहा कि ट्रेनिंग के लिए और एक्स्ट्रा 5,000 रुपये लगेंगे, तो मैम और उनकी फ्रेंड ने वो भी दे दी। फिर उस इंसान ने, अ, एक महीने बाद इन्फॉर्म किया कि पेपर वर्क ऑलमोस्ट रेडी हो गया है, जैसे ही कंप्लीट होता है पेपर वर्क, ज्वाइनिंग डिटेल्स दोनों के, दोनों को मेल कर देंगे। पर एक महीने बाद उस इंसान ने कांटेक्ट करना फिर से बंद कर दिया। फिर कुछ दिन बाद वो खुद ही कॉल करके कहते हैं कि I am sorry, मैंने बहुत कोशिश किया, आप लोग का नहीं हुआ। सो क्लियर है कि, अ, बीस-बीस हज़ार उन्होंने लिया पर कोई काम हुआ नहीं, अमाउंट वो खुद ही खा गए। इधर दोनों बहुत डिप्रेस्ड हो गई क्योंकि दोनों बहुत एक्साइटेड थी कि काम में जाएंगे, ट्रेनिंग करेंगे, अ, पेड ट्रेनिंग है, घर में बैठना नहीं पड़ेगा। पर जब वो इंसान ने कह दिया कि नहीं, आई एम सॉरी, तो दोनों बहुत डिप्रेस्ड हो गई। तो जैसा मैंने, अ, कुछ देर पहले कहा ना कि मैम जब शिरडी गई थी तो साईं बाबा ने इनको नोटिस कर लिया है, कर लिया था, और साईं बाबा से ना कुछ भी छुपा नहीं रहता है। तो बाबा ने बढ़ाया मदद का हाथ उस वक्त जब मैम डिप्रेस हो गई, और डिप्रेस्ड होके वो बाबा को याद करके कहती है कि साईं आप मेरे साथ हो ना, आप देख रहे हो ना। और उसके बाद साईं कृपा से यूट्यूब में मैम को एक वीडियो मिला जहां एक साईं भक्त अपना अनुभव सुना रहा था कि कैसे साईं ने इनको, अ, प्रॉब्लम से बाहर निकाला। और ऐसे ही एक के बाद साई मिरेकल्स इनको रेकमेंड हुआ, जैसे यूट्यूब में होता है ना। और मैम पूरा दिन बाबा के मिरेकल्स सुनने लगी और उनको बहुत अच्छा लगा। और उन एक्सपीरियंस से ही इनको साईं नवगुरुवार व्रत के बारे में पता चला। पता चला कि नवगुरुवार व्रत अगर कोई भक्त मनोकामना लेकर करती है तो साईं मनोकामना पूरी करते हैं। आगे बढ़ने से मैं बता दूं, अगर आप में से कोई है जो नवगुरुवार व्रत के बारे में जानना चाहते हैं, विधि जानना चाहते हैं, उद्यापन विधि जानना चाहते हैं, vrat katha के बारे में जानना चाहते हैं, मैंने रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया है कवरिंग ऑल दीज टॉपिक्स। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन पे शेयर करती हूँ, वो वीडियो आप चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ मैम को पता चला साईं सच्चरित्र जी के बारे में, 9 दिन 9 दिए जलाने के बारे में। इसके बाद मैम भी डिसाइड करती हैं कि वो भी नवगुरुवार का व्रत करेंगी ताकि साईं कृपा से इनको कहीं जॉब मिले या इंटर्नशिप करने का मौका मिले। अब ये व्रत, नवगुरुवार व्रत का इनके लाइफ का पहला व्रत था। बहुत भक्ति से नवगुरुवार का व्रत मैम शुरू करती हैं, बाबा के 11 वचन पढ़ती हैं, साईं चालीसा पढ़ती हैं हर गुरुवार, और अपने हिसाब से ही वो बाबा को पूज रही थी। और इनको ना बड़ा सुकून मिला, फील हुआ कि साईं इनको सुन रहे हैं, इनके साथ है, और ख़ुद को बाबा के और करीब वो महसूस करती गई। बाबा ऐसे ही अपने हर भक्तों को अपनी ओर खींचते हैं, है ना। ऑटोमेटिकली मैम ओम साई राम का नाम जाप करने लगी। अब नव गुरुवार का व्रत ख़त्म नहीं हुआ था, पर इसी बीच एक दिन मैम और इनकी फ्रेंड बाहर घूमने जाती हैं और रेस्टोरेंट में लंच ऑर्डर करती हैं, और दोनों वेट कर रही थी लंच का, तभी इनके फ़ोन में एक कॉल आता है। अब किसने कॉल किया? जहां इन्होंने और इनकी फ्रेंड ने बीटेक के वक्त इंटर्नशिप किया था और बीटेक के बाद जहां इंटर्नशिप करने के लिए 20,000 रुपये दे चुकी थी, पर कॉल वापस आया नहीं, वहीं से कॉल आया था। उसी ऑर्गेनाइजेशन से इनको एक सर कॉल करते हैं, इनको भी करते हैं, इनके फ्रेंड को भी कॉल करते हैं बारी बारी से। और अब ये जो सर थे इनको मैम पहचानती थी और उन्होंने मैम को पूछा, इनको मैम पहचानती थी आ, मतलब जब बीटेक के दौरान मैम इंटर्नशिप करने गई थी ना, तब से मैम इनको पहचानती हैं। तो आ, वो मैम, वो जो सर थे उन्होंने मैम को पूछा कि अब तुम लोग क्या कर रहे हो, तो मैम ने सब कुछ बताया कि ग्रेजुएशन हो चुकी है, कोविड के चलते कैंपसिंग बंद है, घर पे हैं, इंटर्नशिप, इंटर्नशिप के लिए ट्राई कर रहे हैं। तब उन्होंने कहा खुद से कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में एक साल के लिए ट्रेनिंग हो रही है, तुम ज्वाइन कर सकते हो, अपना रिज्यूमे लेकर आओ, एक छोटा सा इंटरव्यू होगा, I am sure तुम लोग सिलेक्ट हो जाओगे। ठीक है, वो सर खुद से फ़ोन करके ये बात कहते हैं। अब इसी इंटर्नशिप के लिए मैम और इनकी फ्रेंड ऑलरेडी बीस बीस हज़ार रुपये या फिर पंद्रह बीस हज़ार रुपये ऑलरेडी दे चुकी थी और इन दोनों को चीट किया गया था। तो मैम पूछती भी है कि क्या कोई पैसा लगेगा इस इंटर्नशिप के लिए, तो सर ने कहा कि नहीं, कुछ नहीं लगेगा, बस अपना रिज्यूम साथ में लेकर आओ और इंटरव्यू दो।
ये सुनकर दोनों सहेलियां फिर से बहुत खुश हो गई। मैम अपने घर आती हैं, फिर दो दिन बाद दोनों दोस्त अपना रिज्यूम सबमिट करते हैं, इंटरव्यू के लिए कॉल आता है, इंटरव्यू देती हैं, इंटर्नशिप ज्वाइन भी करती हैं। और ये सब हुआ नवगुरुवार व्रत के वजह से, पर नवगुरुवार व्रत खत्म होने से पहले। तो मेरे साई परिवार, अगर विश्वास के साथ, प्रेम के साथ आप नवगुरुवार व्रत करेंगे तो ऐसा ही चमत्कारी फल मिलेगा। मैम बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यारा सा अनुभव नवगुरुवार व्रत के बारे में हम सभी के साथ शेयर करने के लिए। और मेरे साई परिवार, जैसा कि मैं बार बार कहती हूँ कि अगर अनुभव अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सबके साथ बांटिए ये अनुभव, ठीक है। You never know, somebody need this miracle to hear, somebody may be waiting eagerly to hear such kind of miracles, right? और अगर आप भी अपना अनुभव मेरे साथ बांटना चाहते हैं, मेरे साई परिवार के साथ बांटना चाहते हैं, तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, Instagram पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर में भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा email ID, Instagram account ID और व्हाट्सएप नंबर तीनों ही डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। और अगर अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, बस बाहर से ही वीडियो देख रहे हैं, तो बहुत नाइंसाफ़ी कर रहे हैं मेरे साथ। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ बहुत जल्दी नए साई अनुभव के साथ। टिल then, जय साई राम।